हेलो गाइस, आज इस वीडियो पे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, बेसिकली मैं आपको स्टॉक का नाम पहले नहीं दिखाता हूँ, बट इस स्टॉक का नाम पहले दिखा रहा हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम लाइट पे बना हुआ ये शेयर है और काफ़ी लोग ऑलरेडी कमेंट कर चुके हैं क्योंकि एक बड़ा वाला move end of the day इस स्टॉक पे देखने को मिला है। जी हाँ, यस बैंक। यस बैंक के बारे में पूरी डिटेल्स बताऊंगा, तेज़ी क्यों आई है इसकी, इसके बारे में भी जानने की कोशिश करूंगा और मैं बताने की पूरी कोशिश करूंगा कि इस स्टॉक पे तेज़ी क्यों आई है और आपको लगेगा डेफिनेटली यही होगा, यही कारण होंगे। बाज़ार में ऐसी कोई न्यूज़ नहीं है, मैं आपके सामने ही इसे सर्च करता हूँ। देखिए स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ, देखिए 16 घंटा पहले इस स्टॉक पे आया, थर्ड स्ट्रेट सेशंस इस बैंक के लिए रहा है। ऐसी कोई भी बात नहीं आई है, सिर्फ यस बैंक के रिगार्डिंग ये बात आई कि अपर सर्किट लगा, लगा है और साथ ही साथ रिलायंस नेवल में भी लगा है ये अपर सर्किट। लेकिन मैं आपको फिर भी एक रीज़न बताऊंगा इस स्टॉक पे अपर सर्किट लगने का। सबसे पहले यस बैंक के बारे में ये चीज़ जानिए कि यस बैंक ने लोगों को क्या किया। तो जब मैं एक साल का चार्ट लगाऊंगा तभी इसकी असली कहानी बयां होगी और एक साल में भी नहीं, पाँच साल पे मैं बयां, बयां करना चाहूँगा। देखिए स्टॉक का प्राइस देखिए पिछले कुछ सालों में कहाँ तक था। 2017 में ये स्टॉक लगभग साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास में था और ये साढ़े तीन सौ रुपये भी नहीं, इससे ज़्यादा पे ट्रेड करने वाला 700 800 पे ट्रेड करने वाला स्टॉक था। यहाँ पे प्राइस जो है वो एडजस्टेड है because face value change हुआ था 2017 में टेन रुपीज़ से टू रुपीज़ पे कन्वर्ट हुआ था फेस वैल्यू, जिसके वजह से यहाँ पे प्राइस एडजस्ट किया गया और ये साढ़े तीन सौ पे दिख रहा और पूरा का पूरा चार्ट स्ट्रक्चर आपको इसी के आसपास में देखने को मिल रहा। उसके बाद कंटिन्यूसली गिरावट और बारह रुपये पे मिल रहा सात सौ रुपये का बैंक, एक प्राइवेट सेक्टर का एक अच्छा खासा उभरता हुआ बैंक जिसको प्रमोटर्स ने एक तरीके से डुबा दिया। जी हाँ, क्योंकि इस तरह से एनपीएस बड़े बैंक के ऐसे जगहों पे लोन दिया गया जहां से रिकवरी इंटरेस्ट तो छोड़ दीजिए, जो इनकी कैपिटल थी जो वो, वो भी रिकवर नहीं हो पाई। Cox and King, Reliance communication और रिलायंस के अनिल अंबानी ग्रुप की जितने कंपनीज थे, मैक्सिमम कंपनीज को पैसे दिए गए। सात से आठ ऐसी बैंकरप्ट कंपनियां जिन्होंने यस बैंक के पैसे को डुबाया और बीच में लिक्विडिटी की प्रॉब्लम, बैंक पूरी तरीके से खास्ता हालत में, एनपीएस बढ़ता गया और स्टॉक नीचे जाता गया। इसी बीच में न्यूज़ के माध्यम से कभी-कभी बड़े प्लेयर्स ने इस पे बहुत अच्छा अच्छा पैसा बनाया। जैसा कि स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं एक सौ छियासठ रुपये पे जब ये बैंक था ना, तब से ये क्लियरली बताया जा रहा, मैं खुद नहीं कहूँगा, बड़े बड़े लोग, बड़े एनालिस्ट, उनका ये मानना था कि इससे थोड़ा सा दूरी बना के रखें तो ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन लोगों को कहाँ समझ में आता है, लोग बनते ही गए और लोगों ने पैसा नहीं बनाया। मैं दावे के साथ कहता हूँ रिटेल निवेशकों ने पैसे नहीं बनाए हैं, क्योंकि रिटेल निवेशक आते हैं एक बड़ा मन बना के कि इसे लंबे समय तक होल्ड करूँगा, बट जैसे ही थोड़ी सी इस पर डाउन साइड दिखती है आप इस पर लॉस ही बुक करके जाओगे और हर बार आप ऐसे जगह पे एंट्री करोगे जहाँ से स्टॉक डाउनफॉल की ओर जाएगा। जी हाँ, डाउनफॉल जाएगा या फिर छोटा स्टॉक है तो लोअर सर्किट पे जाएगा। तो क्लियरली अवॉइड कीजिए। आपके पास पैसे कितने हैं, कितने पैसे हैं, पैसे लिमिटेड है ना। स्टॉक मार्केट में स्टॉक लिमिटेड नहीं है, इस चीज़ को समझिएगा। स्टॉक मार्केट पे स्टॉक लिमिटेड नहीं है, आपके पैसे ख़त्म हो जाएंगे, क्वालिटी का स्टॉक ख़त्म नहीं होगा। मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, दावे के साथ कहता हूँ, स्टॉक मार्केट पे क्वालिटी वाले स्टॉक्स की कमी नहीं है, आपके पैसे कम पड़ जाएंगे, आपके पास पैसे नहीं हैं उतने जहाँ आप उन सभी स्टॉक्स पे पैसे लगाएं। तो फिर मैं कंट्रोवर्सी वाला स्टॉक क्यों चूज करूं जहां पे पैसे डूबने के मैक्सिमम चांसेस है। That means risk to reward ratio अगर देखा जाए तो रिस्क ज़्यादा है। जी हाँ, ग्रेटर देन है रिस्क रिवार्ड के हिसाब से, दोनों ही वर्ड्स are से स्टार्ट होता, लेकिन ग्रेटर कौन है, रिस्क ग्रेटर है। यहाँ पे पैसे डूबने के चांसेस ज़्यादा हैं और पैसे बनने के चांसेस बहुत कम हैं। अभी मैं बताता हूँ इस स्टॉक पे अपर सर्किट लगने की वजह क्या थी। तो देखिए, एक आर्टिकल्स मेरे पास मिली है जिसको मैं आपके साथ ही सा, सामने डिस्कस करूंगा और जानने की कोशिश करूंगा। देखिए, Cox and King promoters face CBI case over alleged bank fraud worth rupees nine thousand nine hundred forty six crore की। ये कॉक्स एंड किंग की ही एक कंपनी है जिसमें ये केस लगाया गया। और यस बैंक का आप नज़र आ रहा होगा, यस बैंक का भी यहाँ पे 140 करोड़ का कॉक्स एंड किंग पे पहले से ब्लेम है कि इन्होंने जो आ, ये लिया था, इससे कर्ज ली थी, उसके अगेंस्ट में इन्होंने पैसे नहीं दिए थे। Yes Bank alleged the company took 150 crore to the close loan its account and Axis Bank. बहुत सारी चीज़ों की यहाँ पे डिस्कशन की गई है, बट अल्टीमेटली यही चीज़ निकल के आ रहा, अगर ये चीज़ आगे बढ़ती है तो यस बैंक को कहीं ना कहीं यहाँ से पैसे मिल सकते हैं। और देखिएगा अभी एक दो दिनों में ये स्टॉक फिर से तेज़ी पे रहेगा। तो जिन लोगों ने पोजीशन बनाया, मैं ये नहीं कहता हूँ कि पोजीशन आपने क्यों बनाया, डेफिनेटली आपने कुछ सोच के बनाया होगा। तो मेरे हिसाब से जितनी रैली का एंजॉय करी करना है कीजिए, प्रॉफिट बुक कीजिए और मा, स्टॉक से बाहर निकलिए। आपका जो ये सोचना है ना कि मैं इसे लंबे समय तक पाँच सालों तक कैरी करूँगा, आप नहीं कर पाओगे, मैं गारंटी के साथ लिख के दे देता हूँ। और आप माल लॉस पे काटोगे, इस पे भी कोई डाउट नहीं है। अगर बात अच्छी लग रही है, सच्ची लग रही है तो एक कमेंट और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा इस वीडियो पे। तो यस बैंक के लिए क्लियरली इस बैंक से बिल्कुल दूर रहें अभी फ़िलहाल, जो शॉर्ट टर्म के लिए इस स्टॉक को देख रहे हैं। अगर आपका व्यू तीन से दो से पाँच सालों के बीच का है तो डेफिनेटली बारह रुपये पे बैंक मिल रहा, एक छोटा सा पार्टी फंड इन्वेस्टमेंट, बहुत ज़्यादा नहीं, दिग्गज बैंक्स हैं, आपके पैसे ख़त्म हो जाएंगे। आईसीआईसीआई बैंक खरीद लीजिए, एचडीएफसी खरीद लीजिए, एक्सिस बैंक खरीद लीजिए, स्टेट बैंक खरीद लीजिए। अगर बैंकिंग सेक्टर पे पैसा ही लगाना है तो जो ऑलरेडी ट्रेंड पे है, अच्छी खासी प्रॉफिट मार्जिन आईसीआईसीआई बैंक की इस बार बढ़ी है, इंटरेस्ट मार्जिन, ठीक है, वो कंपनी का बड़ा, वो सबसे बड़ा अर्निंग पॉइंट होता है किसी भी बैंक के लिए। और वो आईसीआईसीआई बैंक का इस कोविड नाइन्टीन के दौर पे बढ़ा, क्यों नहीं आईसीआईसीआई बैंक पे पैसे डाल रहे हो, क्यों नहीं एचडीएफसी बैंक पे पैसे डाल रहे हो जहाँ पे ग्रोथ हो सकती है, क्यों नहीं कोटक महिंद्रा बैंक पे पैसे डाल रहे हो। तीन बैंक बता रहा हूँ, तीनों बैंक इतना पैसे बना के देगा कि यस बैंक इससे पीछे हो जाएगा, याद रखिएगा इस बात को। तो अगर आपने यस बैंक पे पैसे लगा के रखे हैं और अगर आप लगाना चाहते हैं डेफिनेटली आप लगाइए। मेरा काम अब तक अपडेट पहुंचाना, अपडेट पहुंचाता रहूँगा। अपडेट अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आपकी मर्जी है आप किस बैंक पे पैसे लगाना चाहते हैं, हमें कमेंट सेक्शन पे एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा। यस बैंक के रिगार्डिंग जो भी खबरें थी मैंने आप तक पहुंचाया, अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा for the latest and genuine information regarding the stock market पाने के लिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.